नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 6 नवंबर शनिवार शाम सवा पाँच बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान में आगामी दिसंबर से 12 से 17 वर्ष आयु वर्ग का वैक्सीनेशन भी शुरू हो सकता है। स्वास्थ्य विभाग ने राज्य में इस वर्ग के 10 लाख किशोर किशोरियों को चिन्हित किया है। छठ पूजा के लिए रेलवे देश के कई शहरों से बिहार और उत्तर प्रदेश के लिए स्पेशल ट्रेनें चला रही हैं। ये ट्रेनें दिल्ली, मुंबई जैसे शहरों से बिहार के सहरसा, दरभंगा, भागलपुर और अन्य शहरों के लिए जाएंगी। साथ ही ये ट्रेनें यूपी के कई जिलों, खासकर पूर्वांचल और पश्चिमी क्षेत्रों से होकर गुजरेगी। इसके अलावा छठ पूजा के बाद वहां से वापस लौटने के लिए भी रेलवे की स्पेशल ट्रेनों को चलाने का फैसला लिया है। रेल मंत्रालय ने 26 अक्टूबर 2021 को बताया था कि दीपावली और छठ पूजा के लिए 110 ट्रेनें ऑपरेट की जाएंगी। अकेले छठ पूजा की बात करें तो रेलवे बिहार के लिए 24 स्पेशल ट्रेनें चला रहा है। राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर सतीश पूनिया ने राजस्थान सरकार से सभी विद्यालयों में विमंदित एवं दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए विशेष शिक्षकों की भर्ती करने की मांग की है। डॉक्टर पूनिया ने सोशल मीडिया के जरिए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और शिक्षा मंत्री गोविंद सिंह डोटासरा से आग्रह किया कि वे विमंदित एवं दिव्यांग विद्यार्थियों के लिए सभी विद्यालयों में विशेष शिक्षक की भर्ती पर ध्यान दें और शीघ्र इनकी भर्ती करें, तभी हमारा सर्व शिक्षा का ध्येय पूरा होगा। रेल प्रशासन ने दीपावली और छठ पर्व पर यात्रियों के आवागमन के लिए केवल एक एक फेरा festival special train Mumbai central से दानापुर बिहार के बीच चलाने का निर्णय किया है, जो पश्चिमी मध्य रेलवे के कोटा मंडल में केवल दो स्टेशन कोटा और बयाना में आते जाते हुए ठहराव लेगी। कोटा रेल मंडल ने आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि यह फेस्टिवल स्पेशल यात्री गाड़ी रविवार की रात साढ़े दस बजे मुंबई सेंट्रल स्टेशन से रवाना होकर अगले दिन प्रातः ग्यारह बजकर पचास मिनट पर कोटा और तीन बजकर पैंतीस मिनट पर बयाना पहुंचेगी। दानापुर में यह यात्री गाड़ी मंगलवार प्रातः आठ बजे पहुंचेगी। राजस्थान में 14 से 29 नवंबर तक महंगाई और पेट्रोल डीजल की दरों में लगातार हो रही वृद्धि के विरोध में प्रदेश कांग्रेस की ओर से शुरू किए जाने वाला जन जागरण अभियान को लेकर कांग्रेस कार्यकर्ता ही अब दुविधा में है। कांग्रेस कार्यकर्ताओं और नेताओं की परेशानी इस बात को लेकर है कि पेट्रोल डीजल सबसे महंगा राजस्थान में ही मिल रहा है। ऐसे में वे किस मुंह से जनता के बीच जाकर जन जागरण अभियान शुरू करेंगे। हालांकि अभी केंद्र सरकार की ओर से डीजल पर 10 और पेट्रोल पर 5 रुपए कम करने के बावजूद राज्य की गहलोत सरकार ने पेट्रोल डीजल पर वैट कम करने से इनकार कर दिया है।
राजस्थान में उपचुनाव खत्म होने के बाद कैबिनेट विस्तार और राजनीतिक पदों पर नियुक्तियों की तैयारियां शुरू हो गई हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कांग्रेस हाईकमान से इस पर चर्चा के लिए अगले हफ्ते दिल्ली जाएंगे। गौरतलब है कि अक्टूबर अंत में उपचुनाव की घोषणा के साथ यह मुद्दे पीछे रह गए थे। अब जबकि कांग्रेस ने दोनों सीटों पर जीत हासिल कर ली है, अशोक गहलोत पूरी ताकत के साथ कैबिनेट विस्तार और राजनीतिक नियुक्तियों में लग गए हैं। यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन अब स्टडी मटेरियल को भारतीय भाषाओं में ट्रांसलेट करने की तैयारी कर रहा है। इसके लिए यूजीसी ने देश के सभी यूनिवर्सिटी को आदेश भी जारी कर दिए हैं। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत भारत सरकार के शिक्षा मंत्रालय ने इसके लिए यूनिवर्सिटी को प्लान तैयार करने के भी निर्देश दे दिए हैं। इसके तहत सभी का लर्निंग मटेरियल जो अब तक सिर्फ अंग्रेजी भाषा में ही उपलब्ध था, उसे हिंदी सहित तमाम भाषाओं में ट्रांसलेट किया जाएगा। इसमें लिखित और मौखिक हर तरह का उपलब्ध लिटरेचर में शामिल होगा। सवाई माधोपुर जिले की चौथ का बरवाड़ा ग्राम पंचायत के सफाई कर्मचारियों की दीपावली से पहले 1 नवंबर को शुरू हुई हड़ताल भाई दूज के दिन भी जारी है। इस दौरान ग्राम पंचायत प्रशासन की ओर से दो बार सफाई कर्मचारियों से वार्ता की गई, लेकिन वार्ता सफल नहीं हुई। इस दौरान कस्बे में सफाई नहीं होने की वजह से कई जगह गंदगी के ढेर लगे हैं। नालियों में कचरा फंसने से पानी सड़क पर बहने लगा है। ग्राम पंचायत में करीब 35 सफाई कर्मचारी अपनी वेतन संबंधी मांगों को लेकर हड़ताल पर चल रहे हैं। श्रीगंगानगर के रियल एस्टेट, रेत खनन और शराब व्यापार का कारोबार करने वाले समूहों ने आयकर छापों के बाद बेहिसाब अघोषित संपत्ति और आय का पता चला है। इस दौरान आयकर विभाग के अधिकारियों ने करोड़ों रुपए की नकदी और जेवरात बरामद किए हैं। कारोबारियों के समूह ने 35 करोड़ की आय बेहिसाब होना स्वीकार किया है और इस पर देय टैक्स का भुगतान करने की पेशकश की है। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के आधिकारिक प्रवक्ता आयकर आयुक्त सुरभि अहलूवालिया ने बताया कि राजस्थान में आयकर विभाग ने सीमा क्षेत्र में छापेमारी और जब्ती का अभियान चलाया। इसके तहत 28 अक्टूबर को विभिन्न स्थानों पर 33 परिसरों में छापे मारे गए। वहीं तलाशी के दौरान दस्तावेजी साक्ष्यों को जब्त कर लिया गया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ। SBT News की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।